हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपको भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती के विवाह की कथा सुनाएंगे। हिंदू धर्म में भगवान शिव को सभी देवताओं में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। ऐसा भी माना जाता है कि भगवान शिव ही दुनिया को चलाने वाले हैं। वह जितना भोले भाले हैं उतने ही गुस्सैल भी हैं। शास्त्रों के मुताबिक सोमवार के दिन भगवान शिव का पूजा पाठ किया जाता है। इससे भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और जो लोग इनका व्रत करते हैं उनको ये मनवांछित फल भी देते हैं। भगवान शिव का विवाह बहुत ही अनूठा और अद्भुत था। आप सभी लोग भगवान शिव के विवाह से जुड़ी हुई बहुत सारी कथाएं हैं जो कि आप लोगों ने सुनी होगी। कहते हैं कि भगवान शिव का विवाह बहुत ही अलग ढंग से हुआ था और उनकी बारात भी सबसे अलग थी। तो बारात उनकी कैसे आई थी हम आपको पूरा बताएंगे वीडियो में। आप सभी लोग कथा को पूरा सुनिएगा। अगर कथा अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक भी करिएगा। भगवान शिव के विवाह के बारे में पुराणों में वर्णन मिलता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव ने सबसे पहले सती से विवाह किया था। भगवान शिव का यह विवाह बड़ा जटिल परिस्थितियों में हुआ था। सती के पिता दक्ष भगवान शिव से अपनी पुत्री का विवाह नहीं करना चाहते थे, लेकिन ब्रह्मा जी के कहने पर यह विवाह संपन्न हो गया। एक दिन राजा दक्ष ने भगवान शिव का अपमान कर दिया, जिससे नाराज होकर माता सती ने यज्ञ में कूदकर आत्मदाह कर ली थी। इस घटना के बाद भगवान शिव तपस्या में लीन हो गए। उधर माता सती ने हिमवान के यहाँ पार्वती के रूप में जन्म लिया। तारकासुर नाम के एक असुर का उस समय आतंक था। देवतागण उससे भयभीत थे। तारकासुर को वरदान प्राप्त था कि उसका वध सिर्फ भगवान शिव की संतान ही कर सकती है। उस समय भी भगवान शिव अपनी तपस्या में ही लीन थे। तब सभी देवताओं ने मिलकर शिव और पार्वती का विवाह करवाने की योजना बनाई। भगवान शिव की तपस्या को भंग करने के लिए कामदेव को भेजा गया, लेकिन वह भस्म हो गए। देवताओं की विनती पर शिवजी पार्वती से विवाह करने के लिए राजी हो गए। विवाह की बात तय होने के बाद भगवान शिव की बारात की तैयारी हुई। इस बारात में देवता, दानव, गण, जानवर सभी लोग शामिल हुए। भगवान शिव की बारात में भूत प्रेत भी पहुंचे। ऐसी बारात को देखकर पार्वती जी की मां बहुत डर गई और कहा कि वे ऐसे वर को अपनी पुत्री को नहीं सौंप सकती। तब देवताओं ने भगवान शिव को परंपरा के अनुसार तैयार किया, सुंदर तरीके से श्रृंगार किया। इसके बाद दोनों का विवाह संपन्न हुआ। विवाह के दौरान वर वधु दोनों को वंशावली घोषित की जानी थी। एक राजा के लिए उसकी वंशावली सबसे अहम चीज होती है, जो उसके जीवन का गौरव होता है। तो पार्वती की वंशावली का बखान खूब धूमधाम से किया गया, परंतु जब शिव जी की वंशावली के बखान करने की बारी आई तो सभी चुप हो गए। बाद में नारद जी ने बात को संभाला और शिव जी के गुणों का बखान किया। तो इस प्रकार से भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का विवाह संपन्न हुआ। सभी देवता प्रसन्न हुए दोस्तों। तो ये थी भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की कथा। आपको कैसी लगी जरूर कमेंट करें। धन्यवाद।